इस प्रोग्राम दे विछ हर वार असी एक नवी समस्या दी गल कर देयां ते पंजाब दे लोग की कहने ने किस समस्या दे नाल जूज रेने उतानु जानू कर वोनिया आज असी गल करांगे पंजाब युनिवरस्टी दे वाइस चांसलर दी तुस्य सोच रहे होगे कि ए समस समस्या बनी होई है विद्यार्थियां दे लिए वाइस चांसलर जड़े नमे नियुक्त कीते गए ने वो जड़ी समस्या बन गेने ना विद्यार्थियां देले क्यों समस्या बन गेने ते क्यों जरा संगर्ष करना शिरू कार देता है ना विद्यार्थिया ने इना दे को सोहरा जैस्ट है वहां से लाया गया पनार हएसे नियम को यह कहते हैं कि वाईस चांसलर किसी व को जब बनाया जाता है जिसे़का दस साल का उसी स्टेट कानवव होता है। ये यूजी सी का नियम है। लेकिन नियम को ताख पे रखें। ये किसके खास आदमी है हमें हमें पता है। इनकी शाशन में किसके साथ पकड़ हैं कि ये भी हमें पता है। उनकी विशेस कृपा के तहट इनको हम चिन्नित किया गया है और नया वाइस चांसलर बनाया गया है मैं यह जानना चाहता हूं मैं हम लोग इसने हमने इनका विरूद भी किया बूकरताल पर भी बैटे और हम इस मामले को लेकर के कोट में भी जाएंगे इसा ही एक उदैपूर उनिवस्ची में भी वा था और पुरानी एक कई उनिवस्ची में इन्होंने ऐसा किया है कानपर विशवद द्याले के असिस्टेंट प्रोफेसर को अरुन दिक्षित को उन्होंने वाइस चैंसलर लगा दिया उसे दस साल का तो उनवफ था ही नहीं और प्रोफेसर तो वो था ही नहीं असिस्चन्ज प्रोफेसर था तो नेम के आधार पर वो भी गलत है तो हमारी कई विश्विद्ध ध्याले में RSS की जो आइडिलोजी थोपने की इनकी जो प्लानिंग है उसका विरोज चल ला है कामियाब नहीं हों तो आप खुद देखो हैद्रावास सेंट्रल उनुष्टी में रोहिद बैमूला बनारा सिंदु विश्विद्ध ध्याले में चास्ताओं के साथ छेच चाट जी एन्यू में भारत विरोधी नारों का एक माहौल क्रिएट करना विज एन्यू को बदना कि एन्यू इसका प्रजोर विरोध करती है और एन्यू इसके लिए अंदोलनरत रहेगी वाइस चांसलर अगर अपनी हट पे रहेंगे अरेसस वाले अपनी हट पे रहेंगे यह सरकार अगर अपनी हट पे रहेंगे तो हम भी अपनी जद पर कायम रहेंगे इना निगल किती कि बहुत सारे सूबियां देवेच ए जही विचारता रा वाले जड़े या उपर फेसर तो लेके वीसी तो लेके हार कोई थाप़े आ गया है तो हुनों ही कोशिश यह पंजाब देवेच वी ओ सारी विचारता रा जड़ी थोपन दी कोशिश कीती जा रही ह है कि असर पेंदाए विद्यारतियां दूपर अजही मान सकता वाले लोग जो तो साड़े सेर दूपर आंके बैठ जंदेने कि मैं जिमें साड़े इंचार सर ने नितिश गौड जी यूपी तो चंडीगर दे इंचार दी इननने ब्रीफ ली सुनों दसेया जो भी ऐसी अजीटेशन कीता मैं गर्जोल संदू स्टेट प्रेजिएट चंडीगर चार देन इंडेफिनेट हंगस्टाइक ते बैठा एक प्रोवी सी एक के मैं वी सी नूपॉइंट कर साथा ओदे को लिए थोटी है छोटी डेजिंग नेशन आला बंदा है रथ होटी नू कि दा पॉइंट कर साथा ओधा और भी एक पॉइंट सी गा उस तो बाज़ दा तीजा पॉइंट सी गा भी दास साल दा उस बंदेनू ए इस्पीरियंस उससे स्टेट दा उससे युनिवस्टी दा होना चाहिए दा ओव यह ना दा निहेंगा बनारस दा बंदा इत्थिया कि इनने पॉइंट करेया इल्लीगल वे ना करेया नौब्स तो परे हटके करेया तोड़के करेया हां बिलकु बिलकुल जो भी गलाने में असी प्लिटिकल मुद्दानी है नू बनाया स्टूड़न्स देले इसी खड़े हैं सोचल वेलफेर देली इसी काम कर देया है इते कर दे रहांगे होन तक जिनने भी अपने में डिपार्टमेंट हैं कि आपा गल करिए एंसी इयाटी दी आई आई टी दी जिनने भी अपने अबढ़ान कर रहे है वी एद्धाना सिस्टम कर दिए विसारा जिदाना सी चाहिए अदाना चले जिनने बड़े वडे अपने डपार्टमेंट सी ओना बेड़े मिद्व करता बारा अबरीफ करें ऑना विच इना दे बंदे आ गया तो ना लिए ना ने विस जिए ना नकि सोच है तुसी सो सकते हूं तोनों पर तरह थोपन दी कोशिश कर दी तक्के नाल एक डिक्टेटर शिप काइंड ऑफ डिक्टेटर शिप मर्डर ऑफ डेमोक्रेसी है ते उस्तों बाज आपा गल करिये होने यूनिवस्टी देविच एक एड़ा वदिया महौल है बच्चे अपनी लेटर फॉरवर्ड करने जो भी ये साड़ा मुद्दा सी गया साधिया मंगा सी गया ओदे अगेंस्ट असी एक लीगल एक्शन भी लवागे कोड़ दे वेच भी जा माँगे जो इनाने नौम्स तोड़के एक्शन इदे लिया ओदा भी इसी व्रोध कर देया ते अउना ले समेच जे एदे अगेंस्ट कोई एक्शन ना होया वाइस चांसलर फॉर इंडिया नों भी एसी लेटर पामांगे कोशिच करांगे मिलन दी भी इत्थों दा जो इनाने नियम नौम्स पंक करे या तोड़े या ओदे भाव यू दे एक्शन ना होया संगार ची सा होन काल दी स्टेटमेंट थी कि वीशनी लगन दे बाद और सारी आवदा रांगव खाता यूनिवस्टी दे वेच जे केंदे कोई वी तुसी एजीटेशन आपने तर ने दे बैठना सब तो पहला मों रेंडम दो ये बिना इनफॉर्म कीते तुसी एदान दा कुछ कर नी स तो थोपना शुरू कर देता तो पहले देन तो जड़ा अगेंस्ट बच्चेंव एंटी स्टून से ना दी जो वेवेना ने शुरू करती है तुसी देख साकते हो दा असर हाजे परसो पैंटमेंट मेंट होई एक परसी नाने कुर्सिस माई या पर्सों सीना दा काले चंड पर की लगदा है कि हून एक पटिकुलर एक व्यक्ति नो तो ड़े उपर ले आके थोप देता जाता है जिनने पहले दिन तो ही जड़ेया अपने रूस बदलने शुरू कर देते हैं की सूच देऊ हाई माई नहीं ही सचीन गालव आम दी प्रेज़ेंट पंजाब दस केंडियेट में इनका नाम नहीं था प्रो वी सी कैसे एक इंटर्यू ले सकता है वी सी का उपर से सबसी बड़ी बात है कि इनके हम आज स्टूरेंस को मोबलाइज इसलिए कर रहे हैं कि जो कुछ बी एचिव में हुआ जो कुछ देश की उनिश्टी में हो रहा है इंड अज फ्रीडम से बैठी हैं यह बात कर रही हैं घूमरी हैं यह ऐसे डिसीजन लेके आएंगे कि यहां यह कुछ नहीं होगा एंटी स्टूरेंस क्योंकि इनकी विचारधार रहा है कि यह चीज़े थोपना चाहते हैं यह लोगों पे थोपते हैं यह लोगों से पूछते न दर इतने चेंज़ आएंगे कि जो भी जितने भी इंस होंगे वह वें चीजस के लगते हैं भाकी कि 10 कंद्रưởng से क्या जादा है गया और हमने इनके इस प्रोटेस्ट करने का जो जमा ठाना है और अभी रुका नहीं है वो चलता रहेगा, अलग-अलग तरीकों से चलता रहेगा, काले जंडे दिखाएगा, काले चार्ट दिखाएगा, पूरी उनिवस्टी में एक मैसेज भेजा गया, कि कल को अगर संघर्ष करना पड़े, तो हमारे साथ उनिवस्टी में हजार दोजार चातर खड़े होंगे, अनुजड़ाव विद्यार्थियां दसा योग मिल रहे हैं, हर जगहां, they are supporting us, because उनको पता है कि इंडिया फ्रीडम के और निकल रहे है, हम ऐसा देश नहीं हैं, जो दबके रहना चाता है, हम ये फ्रीडम चाहिए, हम डेमोक्रेटिक पार्ट है कंट्री का, और हम तो खु आड़ियों को गराज में रखोगे, तो उनको खुरोच नहीं आएगी, ऐसे ही लड़कियों को घर में रखना चाहिए, ताकि उनको कोई कुछ नहीं हो, ऐसी मानसिक्ता, ऐसी सोच वाले लोग अगर इंडिवस्टी के केंपस का हिस्सा भी है, या संभाल रहे हैं, तो हमार मुँपे कालिक होगी, कि हम उनसे पहले बताना पड़ेगा, हम धिरना देना चारे हैं, सर आपके खिलाफ धरना देंगे, आप त्यार हो जाईए, हम क्यों ऐसी चीज को पहले बताएं, तो इसलिए मुझे लगता है कि ऐसे वीसी को ना किया पॉइंट, इनको कैंसल कर देन मुझेे, हम यहां हम है यहां हमारी वीसी चार्च, जिस political ideology से ये तालोक रखते हैं, हम उसका असर पहली बहुत सारी universities में देख चुके हैं बनारस हिंदी उनिवर्सिटी, अलाहबाद, JNU, हाईजरबाद, हर जगा पे इवन universities क्या हर जगा पे जहां पे बीजेपी स्ट्रॉंग है हम वहां पे girls का जो उनका status है इतना पूर होते हैं, हम अलड़ी देख चुके हैं, देखते आ रहे हैं आप बनारस की बात आप मानोगे नी किस तरह की वाहिया, घटिया, डिस्टिंग पॉलिसीज वो उस university पे अपनी थोपी जा रही है पहली बात हमने बनारस में जो assault हुआ था, mass assault उसके वारे हम जानते हैं, वहां पे रूल है कि लड़कियां रात को इनिवर्सिटी के लाइबरेडी यूज नहीं कर सकती है उनका कहना है कि रात को जो लड़कियां लाइबरेडी जाती है पढ़ने के लिए वो इम्मॉरल है, उनका वो रिसाइट करेंगे कि लड़कियां क्या पहनेंगी, क्या खाएंगी, यह नहीं पहनना, नॉन वजटेरियन नहीं होनी चाहिए लड़कियां कि जो लड़कियां सब्सक्राइब करें अगर यह लोग यहां पर आते हैं यह लोग तो पांच पुछे के बाद बोलेंगे कि लड़कें बाहर नहीं जा सकती है यह पर पंजाब युनिवस्टी तो फरक नहीं रह जावेगा जिते हैं सब कुछ हमारे यहां पर जो कल्चर है वो बहुत डिफरें लड़कीं कर सकते हैं किलzentे कर सकता हैं और हैं कि वाप नंक कर सकती हैं और दूसरी ऐसे पहले भी हमारे स्टेट ड़ से ने बताया है कि आप यह अब यह जगह पे दोजा हैं कि कोई भी पर्टेस्ट करने से पहले बताूं यादि लिए ने कि 용an my apologies pocket इतनी प्रॉब्लम है, इंफ्रास्ट्रक्चर का हर एक आप नोगो कॉर्णर में देखोगे, हर एक जगा पे इतनी प्रॉब्लम्स है, उनका पहले, उनकी पहली जो पॉलिसी थी, वो उसको क्योर करने के लिए नहीं आई थी, वो उन्होंने बोला कि कोई अवास नहीं होगे, यानि कि अपनी कोई आवास नहीं उठा सकते हैं, हम जो कहेंगे आपको करना पड़ेगा, इस तरह का महौल हमने कभी पंजाब में और पंजाब इनिवर्सिटी में कभी देखा ही नहीं है, हम तो इसको बिबकुट ऑलरेट करने माले नहीं है, अगर अगर इस वाइ कि अगर इनिवर्सिटी देविच आंदिया ने क्योंकि बाकी थामादा महौल जड़ा है, वो थोड़ा जा घुंदा है, कंजरवेटिव हुंदा है, पर इथे लोक आंदे ने इस करके क्योंकि कुडियान उहर तरह तरह फ्रीडिम मिल दिया, पर ओही हलात जड़े जड़े ने इसे लिए ओंदिया है, क्योंकि फ्रीडिम मिल फर्क नी किता जाना, मैं में थे सिविल सर्विसेज लई रात तक ते ते तिन चार वज तक कुडियान आते मुंदे दोनों बैठके ही पढ़ देने, उन्हां ते कोई रोक टोक नीए, जे हुन एद्दा दा वीस मंगांगे, उन्हां पुछ के मंगने पैने है गया है, तो मैं कुडियान ली, असी ता कहने बलकि असी ता दोनों जेड़े 25 एकरते 14 नों, असी ता इन्हां नों कंबाइन कारना, चौने इरिक्षा दे थू भी हाना, तो मैं एता कह रहे है कि तुसी पांच वेज ता की जे स्टूडेंट से सोच के होंदे, सिविल सर्विसेज दे त्यारी कारनी है, चार-चार वेज तक पढ़ दे सुबा दे मॉर्निंग, तो उन्हां नों कोई दन दर डारपाव नहीं है, तो जो की नुक्सान दाइक हो साकता है. कुछ दिन पहला है, खटर साब जी ने एक बयान दितता है कि कुडियां ते गड़ियां से कोई जादा फार्क नहीं है, उन्हां नों कोडियां नों भी करांच रखो जिद्दा की खरोच लगन दो डार सके. कुछ दिन पहला है, तो जो की सोच राख देने, उत्तों एक तुसी नारा लोने लोकान गुमराह कार देऊं, वोटा लई, कि बेटी बचाओ, बेटी पड़ाओ एद्दान दा, ते एक पासे तुसी एद्दान दे कुडियां नों गड़ियां नाल कंपेर कार देऊं, ते म स्टेड प्रेजिडेंट गुर्जोज सिंग संदू, हंगर स्ट्राइक ते बैठे ने, चार देन, कुडियां दे हकां है, लई ही मुंडे लाड़ रहे ने, ते उन्दे नाल सादे एक स्टूडेंट वरकर भी बैठे ने, ते माम सादे उनना ने, होन असी जे एक सादी गा अपने उपर लागु होन तो रोकन दे ले ना विद्यार्थीया ने इस संघरश भी करना शुरू कर देता है, ते यह वी क्या है कि जिकर डीन ने हजे आश्वासन देता है, पर जे ओ आश्वासन जडा आपने अश्वासन ते अग्गे कारवाई नहीं कर देता, कोट दा ज कि नाम है विजेजीत विजे नमी वीसी तोड़े पॉइंट होई ने दो दिन पहला ते आंध्या सारी फर्मान कार देता है कि प्रोटेस्ट नहीं कोई कर सागदा प्रोटेस्ट करने तो पहला यू शुद इन फॉर्म थे होली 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 बहुत सारे चेंजेस जड़े ने तो ना कि किसे नो किसे तो को पुछ के नहीं की राइटे ने यूवर्सटी से पढ़ रहे थालु सब पता भी साथ की राइट सब्सक्रात हो तु से तो पूछन से यूँण tenían भी सागिए कई सब्सक्क्राप ड़िये कर देशसी सिनियर होंगे आफ़े एरिया ता उ पहला ही यूथ नूं कैप्चर करना जोना ही एक छोटे लेवल तो कंट्रोल करना चाहूं दे बच्चे नों उत्वी बच्चे दा ब्रेनवाश करके पहला ही अपना जो भी प्री प्लेंड है सब कोश्वी बाद चो यह साधे ले कम करने बहुत सारी यह देश दे विच युनिवर्स्टियां ने जडियां आरे सस बीजेपी विचार करने कोशिश हो रही है तो मेरा मनने भी जडिस्टूटेंट उन्हों कटो-कटाथा जड़ा उना दी राइट्स है उन्हों दा डिमांड करने रहा हक मिलना जाहिए जो नदे व्यूज है ते ओक उस उसना कॉलेज चलना चाहिए ना की जो नहों जड़े आप वाइस वाइस चेर मेने जा जाके बेंदेदेज उफिस अंदर दफसर ना कि या चलाना दिया मेरा मनने परसेनली भी कॉलेज स्टूड़न पना दे ना कि यह जो नों लीड कर दे कटो-कटाथ स्टूड़न दी दिमार्ड जेडिया ने उन्हानु एक इंपोर्ड़स दिती जानी चाहिए सब्सक्राइब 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 करन नहीं देवांगे तो गलत हो रहा है उन्हों रोकांकी में दुझी कहीं लेकर जाऊंगे खोडे तुसी वेख्ष लेक्षे अन्हों थोड़े टाइम पहला जड़े अपने जजीश सी ओना नू आना पमीडिया गे बहुत अपने देश्वाद शर्मना कर लाकि जदों जज सब्सक्राइब करते हैं तो अनुप पता है अधे डी एस पी आई जी ए बढ़ना सुक्क है पर स्प्रीम कोर्ट जज बढ़ना बहुत अखा गल है शत्तर अब आप दी एज पूरी उमर लगें दी स्प्रीम कोर्ट जज बढ़न वास्ते कोई नहीं चाहूगा कि ओधी रैपो अधे बन दी अधे इनकोई आपन है नहीं आपन लमीश गड़ किता आ रहे है आपने अधे ते वस्ताइम सारे फरार है क्यों नहीं लेए जारे मुद्ध नहीं अपने जो चकी है मुद्धे अगलते आंदे ही निये और नहीं आदे राउल गंदी आमें वेद दस्दो जड अधे बैंबरी ओसे शैटरी बाते लाते कोई गल्त होवे कुई नाडवी गल्त होवे कोई आवाज उठाई नहीं उखिये विचारता रहे मुद्ध आर्थिया अवाज बंद करने कोशिश की ती जा विद्यार्थियानी हर आए नाम आदमें नहीं नहीं दबाता थले जड करो एक तरीक नार पर देश नीवे चना पांग है तो बिलकुल रोस तुसी देख लिए विद्यार्थियां देविच किस कदर है ओ एक विचारता दा जड़ी बीजेपी आरे से विचारता रथ ओपन दी कोशिश की ती जारी है ओधे पूरे विरोध देविचे विद्यार्थ या फिर एमामला जड़ा अदालत तक पहुंच चलाए तो बाद एस विची दी तबदीली हुंदी है या फिर नहीं